तो दोस्तों आज है ट्वेंटी सेवन फरवरी 2023 मार्केट के अंदर आज बहुत ही ज़्यादा वॉलिटिलिटी के साथ थोड़ा थोड़ा करेक्शन भी देखने को मिला, जहाँ पे फर्स्ट हाफ में आप देख सकते हो मार्केट में पूरा पूरा करेक्शन हुआ और सेकंड हाफ होते होते थोड़ा थोड़ा रिकवरी भी देखने को मिला। और एट द एंड निफ्टी 50 आके क्लोजिंग दिया सत्रह हज़ार तीन सौ बिरानबे पॉइंट पे, लगभग 0.42% गिरावट के साथ। और इस बात का अलर्ट दोस्तों मैं आपको लास्ट डे वीडियो में भी कहा था, संडे नाइट वीडियो में आपको याद होगा कि बैंकिंग सेक्टर आज पूरा पूरा कोशिश करेगा, मतलब बैंक निफ्टी जो अपने आप को चालीस हज़ार के ऊपर स्टेबल रखने का, और ठीक वैसा ही हुआ। आज बैंक निफ्टी जहां पे एक तरफ एक परसेंट तेजी के साथ क्लोजिंग दिया, फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर भी ऑलमोस्ट 0.77% तेजी के साथ क्लोजिंग दिया। दूसरी ओर में अगर हम बात करें, ये बात भी मैं आपको उस वीडियो में बोला था, याद होगा आपको कि आईटी सेक्टर आज कमजोर हो सकता है, क्योंकि फ्राइडे नाइट को हमने देखा था एक तो नैस्डैक और Dow Jones जो कि एक एक डेढ़ डेढ़ परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया था। तो कहीं ना कहीं इसका इंपैक्ट, क्योंकि यूएस मार्केट गिरा तो हमें आज इंडियन मार्केट में जरूर देखने को मिलेगा आईटी सेक्टर के अंदर। ठीक वैसा ही हुआ, आईटी सेक्टर आज लगभग दो परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया। साथ ही साथ मेटल सेक्टर के अंदर भी भारी भरकम गिरावट, ऐसा क्यों हुआ आगे चल के हम बात करेंगे। साथ ही साथ आप देख सकते हो ऑटो सेक्टर भी आज डेढ़ परसेंट गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। तो दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है कि यूक्रेन और रशिया का वॉर ऑलमोस्ट एक साल खत्म हो चुका है और आज के डेट पे दोस्तों कुछ ऐसा सुनने को आ रहा है कि PUTIN की तरफ से, तो देखिए क्या स्टेटमेंट दिया है यहाँ पे रशिया का प्रेसिडेंट व्लादिमीर PUTIN. तो चलिए मैं आपको थोड़ा न्यूज़ के ऊपर लेके चलता हूँ, यहाँ पे हम थोड़ा चर्चा करेंगे। एक्चुअल में आज मार्केट में गिरावट क्यों हुआ था, उसके बाद सेकेंड हाफ में तेज़ी भी क्यों हुआ था, तेज़ी मतलब रिकवरी क्यों हुआ था। तो देखिए, Ukraine war live updates, Putin warn NATO's nuclear capability can't be ignored. तो बेसिकली PUTIN ने ये संदेश दिया है नेटोज को, नेटोज मतलब नेटोज में जो जो कंट्रीज मेंबर है, कि रशिया के पास जो यहाँ पे न्यूक्लियर वेपन है उसको इग्नोर ना करने के लिए। और उसके साथ साथ देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह का आ, बोल सकते हो कि स्टेटमेंट दिया है कि देखिए, Putin said the West is complicit the crimes being committed by Ukraine by supplying the country with weapons and that the end goal is to destroy and divide Russia. तो ऑब्वियसली ये तो हर किसी को मालूम है कि आज की डेट पे जो यूक्रेन यहाँ पे लड़ रहा है वो कहीं ना कहीं दोस्तों वेस्ट या बोल सकते हो यूएस की मदद से, क्योंकि लगातार वहाँ पे हमने देखा फाइनेंशियल यहाँ पे सपोर्ट दिया, वीपन के ऊपर भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट दिया और कहीं ना कहीं जिस वजह से हमने देखा रशिया एक तरफ बहुत ज़्यादा बोल सकते हो यहाँ पे अकेला पड़ गया, क्योंकि रशिया को सपोर्ट देने वाला एक है चाइना, इंडिया सपोर्ट नहीं दे पा रहा है। दूसरे अगर हम बात करें चाइना, चाइना को बार बार यहाँ पे थ्रेटनिंग दे रहा है यूएस की तरफ से कि सपोर्ट मत दे, अदरवाइज यहाँ पे बहुत ज़्यादा फिर से सैंक्शन बनेगा लग, यहाँ पे लग सकता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आई यहाँ पे जो रशिया है वो बहुत ज़्यादा आइसोलेटेड हो चुका है। जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो रशिया का फॉरेन मिनिस्टर है उन्होंने भी यहाँ पे सेम टू सेम बात बोला कि West want to isolate and even dismember. Dismember मतलब कहाँ पे जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ से दोस्तों उसको मेंबरशिप से हटाया जा सकता है। Russia and added the future world order is being decided. तो बेसिकली ये कुछ स्टेटमेंट आया PUTIN की तरफ से, जिस वजह से आज हमने देखा। उसके साथ साथ हमने ये भी देखा है कि PUTIN ने अपना जो एडवांस टैंक है, मतलब जो वॉर टैंक है, उसको भी मैदान में उतार दिया और उसके साथ साथ और भी थोड़ा एग्रेशन के साथ कहीं ना कहीं यूक्रेन के ऊपर हमला कर रहा है। उसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि यूएस की तरफ से ये स्टेटमेंट दिया चाइना को, जो चीज़ मैं आपको बोल रहा था कि China's lethal aid, lethal aid मतलब आप बोल सकते हो घातक हथियार जो कि रशिया को यहाँ पे सप्लाई देना बंद करे। तो देखिए China lethal aid to Russia for Ukraine war would come at real cost, मतलब चाइना को इसका बोल सकते हो कि जो यहाँ पे कॉस्ट चुकाना पड़ सकता है, ठीक है। तो ये वार्निंग दिया है यूएस चाइना को। तो जिस वजह से आज देखा मार्केट में थोड़ा बहुत यहाँ पे गर्मा गर्मी का माहौल था, शुरू शुरू में मार्केट के अंदर करेक्शन भी हुआ और उसके साथ साथ ये रीज़न तो है ऑब्वियसली है क्योंकि फ्राइडे के दिन यूएस मार्केट के अंदर भी यहाँ पे कमजोरी के साथ क्लोजिंग हुआ था। चाहे हम बात करें Dow Jones एक परसेंट गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया, Nasdaq की बात करें लगभग 1.69% गिरावट के साथ फ्राइडे के दिन क्लोजिंग हुआ। जिस वजह से आज हमने देखा कि आईटी सेक्टर के अंदर गिरावट हुआ था। अब देखिए मैं आपको थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ, ध्यान से समझना कि क्यों आज बैंकिंग सेक्टर में तेजी था और बाकी सेक्टर में गिरावट था। अब देखिए आपको याद होगा आज से ठीक एक साल पहले जब रशिया यूक्रेन वॉर शुरू हुआ था उसके बाद बाद हमने देखा कि अकेले बैंकिंग सेक्टर और फाइनेंशियल सेक्टर ही सिर्फ और सिर्फ ऊपर की तरफ चल रहा था, अदरवाइज बाकी सेक्टर में गिरावट हुआ था। आईटी सेक्टर तो होपफुली आपको अच्छे से समझ आ गया क्योंकि यूएस मार्केट अगर गिरा आईटी सेक्टर में गिरावट होगा। मेटल सेक्टर, ऑटो सेक्टर, अब देखिए अगर फिर से रशिया ने फुल एग्रेशन के साथ यहाँ पे हमला करता है यूक्रेन के ऊपर तो उसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट हमें फिर से यूरोपियन कॉन्टिनेंट के अंदर देखने को मिलेगा। और ऑटो सेक्टर की अगर हम बात करें जो एक्सपोर्ट करता है कंपनीज, वो मेनली जो मार्केट है वो यूरोपियन मार्केट है, इंडियन मार्केट मतलब डोमेस्टिक मार्केट को छोड़ के। तो कहीं ना कहीं उसका जो सेल्स है ड्रॉप हो सकता है लास्ट ईयर की तरह, जिस वजह से हमने लास्ट ईयर भी देखा था बड़े बड़े जो कि ऑटोमेकर कंपनी, चाहे आप टाटा मोटर्स की बात करें, महिंद्रा महिंद्रा की बात करें, बजाज ऑटो की बात करें, काफ़ी हद तक नीचे पहुँच गया था, बीच में थोड़ा रिकवर किया और सेम टू सेम रीजन की वजह से आज कहीं ना कहीं गिरावट देखने को मिला। मेटल सेक्टर की बात करें तो ऑब्वियसली अगर वर्ल्ड वाइड यहाँ पे फिर से इन्फ्लेशन बढ़ता है तो कहीं ना कहीं उसका इंपैक्ट सबसे ज़्यादा आपको मेटल सेक्टर के अंदर ही देखने को मिलेगा और मेटल सेक्टर के अंदर आज लगभग ऑलमोस्ट 2.39% गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। अब बात करेंगे बैंक को यहाँ पे कैसे फायदा मिलेगा। अब देखिए फिर से अगर समझ लीजिए कि इन्फ्लेशन बढ़ा, ठीक है, लास्ट ईयर जैसा, और ऑब्वियसली अगर इन्फ्लेशन बढ़ा तो हर एक देश की जो सेंट्रल बैंक है उनको भी अपना रेपो रेट हाइक करना पड़ेगा। अब देखिए बैंक कहाँ से कमाई करता है, ब्याज की कमाई मतलब इंटरेस्ट इनकम। बैंक जब अपनी इंटरेस्ट बढ़ाएगा ऑब्वियसली जो कंपनीज उससे लोन लेगा उसको हाई इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, तो फायदा किसको होगा? फायदा ऑब्वियसली बैंक को होगा, फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर को होगा, मतलब जो एनबीएफसी कंपनी है, जिस वजह से आज बैंक निफ्टी के अंदर इतना तेजी देखने को मिला और दूसरे सेक्टर में मेनली आज गिरावट देखने को मिला। होपफुली दोस्तों आपको अच्छे से समझ आ गया, ये तो गिरावट के पीछे रीजन हमें अच्छे से समझ आ गया। अब बात करेंगे रिकवर कैसे हुआ सेकेंड हाफ में, क्योंकि अगर आप देखोगे फर्स्ट हाफ में तो पूरा गिरावट हुआ, बट सेकेंड हाफ में लगभग एक बज के पंद्रह मिनट या एक बजे से ही पकड़ लीजिए पूरा पूरा मार्केट के अंदर देखिए रिकवर हुआ, शार्प रिकवरी ऑलमोस्ट। देखिए निफ्टी जहाँ पे नीचे सत्रह हज़ार तीन सौ तक पहुंच गया था, ऊपर की तरफ देखिए ऑलमोस्ट सौ पॉइंट की रिकवरी दे चुका है एंड होते होते, ठीक है। तो इसके पीछे एक्चुअल रीजन ये है कि आज सुबह सुबह हमने देखा एक तो Dow Jones का फ्यूचर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव में था। उसके बाद अगर हम बात करें जैसे यूरोपियन मार्केट ओपन हुआ, यूरोपियन मार्केट के अंदर भी काफ़ी तेज़ी देखने को मिला, जैसे कि आप देख सकते हो, जिस वजह से आज सेकेंड हाफ पे बेसिकली मेनली यहाँ पे हमें रिकवरी देखने को मिला। जैसे कि आप देख सकते हो डैक्स मतलब जर्मन का मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडेक्स अभी लगभग डेढ़ परसेंट ऊपर ट्रेड कर रहा है, एफ टी एस सी हंड्रेड ये भी लगभग एक परसेंट के आसपास, सी एस सी फोर्टी डेढ़ परसेंट के ऊपर, यूरो स्टॉक्स फिफ्टी डेढ़ परसेंट के ऊपर, F T S C M I B ये भी डेढ़ परसेंट के ऊपर, आई बी एक्स थर्टी फाइव करीब करीब डेढ़ परसेंट के आसपास। जिस वजह से मेनली हमें सेकेंड हाफ में, क्योंकि यूरोपियन मार्केट तो शुरू से बंद था, जैसे इंडियन मार्केट के अंदर अराउंड एक डेढ़ बजे के आसपास यूरोपियन मार्केट ओपन होता है, एक एक करके कंट्रीज का जो मार्केट है इंडेक्सेस है, वैसे वैसे हमें इंडियन मार्केट के अंदर भी इक्वली रिकवर दिख गया। और उसके साथ साथ ऑब्वियसली जो चीज़ मैं आपको बोल रहा था कि देखिए सुबह से Dow Jones का जो फ्यूचर है, बार बार मैं आपको ट्रैक करने के लिए इसलिए रिकमेंड करता हूँ कि इसके ऊपर कहीं ना कहीं दोस्तों मार्केट बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, मतलब फॉलो करता है। एटलीस्ट दस में से आठ दिन तो पकड़ लीजिए यहाँ पे Dow Jones के फ्यूचर को सुबह सुबह मार्केट फॉलो करते हैं, इंडियन मार्केट की मैं बात कर रहा हूँ। तो अभी आप देख सकते हो Dow Jones की फ्यूचर लगभग जीरो पॉइंट फोर टू परसेंट तेज़ी के साथ ट्रेड कर रहा है। तो इसका मतलब ये है, मतलब ये उम्मीद है कि आज यूएस मार्केट जब ओपन होगा, जो कि लास्ट काफ़ी दिनों से लगातार ड्रॉप देखने को मिले इंडेक्स के अंदर, आज थोड़ा बहुत रिकवर हो सकता है। जिस वजह से हमने देखा कि सेकेंड हाफ पे मेनली आप देख सकते हो इंडियन मार्केट के अंदर इतना रिकवरी देखने को मिला। होपफुली दोस्तों आपको अच्छे से समझ आ गया, ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था। अब बात करेंगे दोस्तों कल मार्केट किस तरफ जा सकता है। अब देखिए इसके लिए ऑब्वियसली आज रात में Dow Jones, Nasdaq, F I S D S का डेटा ये जानना जरूरी है। तो इसके ऊपर मैं रात को एक अपडेट दे दूंगा और सारे व्यूअर्स को मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना, पास में बेल आइकन को जरूर क्लिक कर देना ताकि जब भी मैं रात का वीडियो अपलोड करूँ तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। फिर भी मैं आपको एक अनुमान दे के रखना चाहता हूँ कि अगर फिर से गिरावट होता या ऊपर की तरफ मूवमेंट होता तो कहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करेगा, कहाँ पे सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। तो देखिए आज की डेट पे अगर हम क्लोजिंग या बीच यहाँ पे गिरावट हुआ था उसको अगर हम एनालाइज करें तो आज जहाँ पे सपोर्ट मिला मतलब सत्रह हज़ार तीन सौ, तो कल एक इमीडिएट सपोर्ट तो यहाँ पे बन जाएगा सत्रह हज़ार तीन सौ के आसपास, क्योंकि आज भी हमने देखा लगभग इसी लेवल के आसपास सपोर्ट मिला। इवन एक महीने पहले अगर आप देखोगे जब यहाँ पे एलिगेशन लाया था, मतलब आ, क्या बोलते हैं उसे, हिंडनबर्ग रिसर्च ने अदानी ग्रुप के ऊपर, तब भी हमने देखा था मार्केट के अंदर सेम टू सेम गिरावट हुआ था और उस टाइम पे भी हमने देखा था करीब करीब सत्रह हज़ार तीन सौ बीस के आसपास मार्केट पहुंच गया था, मतलब निफ्टी पहुंच गया था। आज कहीं ना कहीं इसी लेवल के आसपास जो कि एक महीने पहले का लो था उसी लेवल के आसपास सपोर्ट मिला, फिर से हमें रिकवरी देखने को मिला। बट हाँ, शुरू से लेके एंड तक, शुरू में अगर आप देखोगे सत्रह हज़ार चार सौ अड़तीस तक जो कि निफ्टी पहुंच गया था, एंड की अगर हम बात करें सत्रह हज़ार आठ सौ चार तक, सॉरी आठ तक पहुंच गया था। तो ऊपर की तरफ अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे सत्रह हज़ार चार सौ के आसपास एक रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। बट अच्छी बात यह है कि आज के डेट में कहीं ना कहीं इसी रेजिस्टेंस के एकदम बॉर्डर लाइन पे आके निफ्टी क्लोजिंग दिया। तो कल अगर अर्ली आवर पे, मतलब एकदम शुरू शुरू में अगर निफ्टी ये लेवल ब्रेक करके निकल जाता है तो कहीं ना कहीं दोस्तों ऊपर की तरफ एक, एक उम्मीद है फिर से सत्रह हज़ार पाँच सौ की तरफ पहुंचने का। इनकेस अगर कल सुबह सुबह ये लेवल ब्रेक करने में नाकाम रहता है तो कहने के नीचे की तरफ फिर से यहाँ पे ड्रॉप हो सकता है। एनीवे वो ये सारी चीज़ बहुत कुछ यहाँ पे डिपेंड करेगा आज रात में यूएस मार्केट किस लेवल पे क्लोजिंग देता है, पॉजिटिव में, नेगेटिव में, हाईली वॉलेटाइल के साथ। उसके साथ साथ एफ I D S का डेटा भी बहुत कुछ यहाँ पे डिपेंड करेगा, तो उसके ऊपर अपडेट मैं आपको रात में दे दूंगा, ठीक है। फिलहाल दोस्तों इतना ही, इस वीडियो के यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।